नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। केंद्रीय बजट 2024 पेश होने के बाद पक्ष और विपक्ष की प्रतिक्रियाओं का दौर जारी है। उत्तर प्रदेश में विपक्ष यह आरोप लगातार लगा रहा है कि राज्य के हिस्से कुछ नहीं आया। इस बीच फैजाबाद लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से समाजवादी पार्टी के सांसद awadhesh prasad ने भारतीय जनता पार्टी पर गंभीर आरोप लगाया है। समाजवादी पार्टी के सांसद awadhesh prasad ने केंद्रीय बजट पर कहा, यह जो अल्पमत की सरकार है उसे बचाने का बजट है। इसमें लगभग पूरे देश की अनदेखी की गई है। इसमें अयोध्या उत्तर प्रदेश की अनदेखी की गई है। यह कुर्सी बचाने का बजट है, इसलिए दो राज्यों को प्राथमिकता दी गई है और बाकी राज्यों को अनदेखा कर दिया गया है। यह भाजपा को काफी महंगा पड़ेगा। सपा सांसद ने कहा कि ये बजट जो आज मोदी साहब की अल्पमत की सरकार है, जोड़ और गांठ ब-, कर बनाई गई है, इस सरकार को बचाने का बजट है, कुर्सी को बचाने का बजट है। पूरे देश को इग्नोर किया गया है, उत्तर प्रदेश और अयोध्या को इग्नोर किया गया है। ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत महंगा पड़ेगा। समाजवादी पार्टी नेता रामगोपाल यादव ने केंद्रीय बजट पर कहा, पूरी तरह से निराशाजनक बजट है। गांव खेती की अनदेखी की गई है। वहां यानी बिहार और आंध्र प्रदेश के नेताओं को यह सोचना चाहिए कि इतने बड़े राज्यों के लिए जो छोटी घोषणाएं हुई हैं वह अपर्याप्त हैं। उत्तर प्रदेश का तो नाम ही नहीं लिया गया है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा, आंकड़ों के हिसाब से बड़ी-बड़ी बातें की जाती हैं, लेकिन जो परियोजनाएं चल रही हैं वो समय पर पूरा नहीं हुई हैं। सरकार बचानी है तो अच्छी बात है कि बिहार और आंध्र प्रदेश को विशेष पैकेज या विशेष योजनाओं से जोड़ा जाए। अब देखना यह होगा कि बजट को लेकर जिस तरीके से सियासत गर्माती हुई नजर आ रही है, उत्तर प्रदेश ही नहीं, बिहार ही नहीं, आंध्र प्रदेश ही नहीं, तमाम यहाँ पर राज्य जो हैं वो विशेष पैकेज और विशेष राज्य के दर्जे की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि देखा जा रहा है तमाम राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होने हैं और ऐसे में विधानसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि देखा जाए लोकसभा चुनाव में किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के समर्थित दल यहाँ पर काफी, अ, सियासी मैदान में पुरजोर कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं और जनता को साधने की कोशिश करते हुए नजर आए। लेकिन देखा गया है कि अयोध्या की फैजाबाद सीट से ही भारतीय जनता पार्टी को करारा झटका लगता है और उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में भारतीय जनता पार्टी पिछले लोकसभा चुनाव में बासठ सीटें जीतती थी और अब इस लोकसभा चुनाव में तैंतीस सीटों पर सिमट कर रह गई। तो आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी को अपनी रणनीतियों पर विचार करने की जरूरत है, क्योंकि विधानसभा के चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी की जीत होना यहाँ पर लगभग जिस तरीके से देखा जाए कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की जीत होना तय माना जा रहा है, तो उसमें कहीं ना कहीं अब अन्य राजनीतिक पार्टियां इसमें दांव पेच करती हुई नजर आ सकती हैं। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।